13 mini लें या 12, इस वीडियो में एंड तक के आपको ये पता चल जाएगा कि आपको कौन सा लेना चाहिए, क्योंकि इसमें हर चीज़ बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, कौन से मोबाइल में कौन सी अच्छी चीज़ है, क्या चीज़ कम है, हर चीज़ आप देखो, अपने हिसाब से डिसाइड करना कि आपके लिए कौन सी चीज़ ज़्यादा हेल्पफुल है, कौन सा मोबाइल फ़ोन आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल है। स्टार्ट करते हैं प्राइसिंग से, और अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, इंटरेस्टिंग कंटेंट आता रहता है। iPhone 13 mini और iPhone 12 के बेस प्राइसेस की अगर हम लोग बात करें तो वो स्टार्ट होते हैं आपका iPhone 13 65,000 और iPhone 12 54,000। मगर iPhone 12 आपका 64 GB है और iPhone 13 128 GB base model. अगर एग्जैक्ट स्टोरेज कैपेसिटी को अगर आप कंपेयर करो तो iPhone 13 mini आपका आता है 65,000 रुपीज़ का 128 GB और आपका iPhone 12 128 GB 59,000 rupees का। आप देख रहे हो हार्डली छह हजार रुपए का डिफरेंस है दोनों में। बिग बिलियन डे सेल आने वाली है, उसमें ये प्राइसेस और रिड्यूस हो जाएंगे। आप इसमें जो है नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखना, क्योंकि वीडियो हम लोग एक डालेंगे बिग बिलियन डे सेल से पहले। आप बेल आइकन दबा दो, अगर बेल नहीं दिख रही है तो पहले आप सब्सक्राइब का बटन दबा दो, फिर आप बेल आइकन दबा दो, इससे आपको पहले ही पता चल जाएगा कि क्या प्राइसेस आने वाले हैं और आप उसके हिसाब से अपने आप को प्लान कर सकते हो। अब हम लोग दोनों मोबाइल से बात करते हैं कि दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस हैं, क्या स्पेक्स हैं। हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फिजिकल अपीयरेंस। दोनों में आप एक चीज़ देखोगे तो आपका 12 का कैमरा थोड़ा सा छोटा है और आपका 13 mini का कैमरा थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है। और भाई एक बहुत बड़ा डिफरेंस जो आया है वो कैमरे की प्रपोजिशंस में। पहले दोनों कैमरे ऊपर नीचे थे, अब थोड़ा साइड साइड है। और अगर साइज़ की बात करें तो साइज़ वाइज दोनों में डिफरेंस है। आपका 13 mini का जो साइज़ आता है वो आता है 5.4 इंचेस का और 12 का साइज़ 6.1 इंचेस का। और साइज़ डिफरेंस होने के साथ मतलब एक चीज़ ये भी होती है कि जो आपका 13 mini रहता है वो 13 mini थोड़ा सा ज़्यादा हैंडी होता है, छोटा फ़ोन है, पकड़ने में आसान रहता है। आप पूरी स्क्रीन पे, अगर मैं 13 mini की बात करूं, एक मिनट को 13 mini दीजिए, मतलब आप ये जो है आपके एक थंब से आप पूरी स्क्रीन पे आप टहल सकते हो एक तरीके से। मगर आपका 12 का साइज़ क्योंकि उससे बड़ा है तो उसमें थोड़ा सा ये चीज़ नहीं होती, आप दोनों हाथों का यूज़ करते हो या फिर फ़ोन के साथ जिम्नास्ट करते हो <laughs> ऊपर नीचे दाएं बाएं। दोनों मोबाइल की अगर आप brightness की बात करो तो दोनों मोबाइल में brightness में फ़र्क है, पिक्सल डेंसिटी में भी फ़र्क है दोनों mobiles में। पिक्सल डेंसिटी का क्या मतलब होता है कि जो पिक्सल्स पर इंच, एक इंच में कितने पिक्सल्स आते हैं उसमें भी फ़र्क है। अगर पिक्सल डेंसिटी की बात करें तो पिक्सल डेंसिटी आपकी 13 mini की है 476 और आपकी 12 की है 460। iPhone 13 mini के साथ ये चीज़ अच्छी है जो मैंने पर्सनली फील की है कि आप कभी अगर धूप में भी होते हो तो इसकी brightness ऐसी है कि आप धूप में होते हो आपको स्क्रीन क्लियर दिख रही होती है, मतलब आप कुछ भी उसमें आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हाँ भाई धूप में आने के बाद कई बार mobiles में हम लोग डिस्प्ले स्क्रीन नहीं देख पाते हैं, मगर 13 mini की स्क्रीन पूरी तरीके से विजिबल रहती है। अब प्रोसेसर्स पे आ जाते हैं। 13 mini में आपका processor आता है A15 bionic और 12 में आपका processor आता है A14 bionic. वैसे अगर इन दोनों प्रोसेसर्स की बात करें तो आपको कोई खास फर्क दोनों में नहीं दिखने वाला है। मेन फर्क आपको तब दिखेगा जब या तो आप वीडियो एडिट करते हो, मोबाइल से वीडियो शूट किया आपने, उसके बाद आप उसको एडिट करने लगे मोबाइल पे, तो आप देखोगे कि एक्सपोर्ट करते टाइम थोड़ा सा डिफरेंस दिखेगा, या फिर आप गेम खेलते हो तो उसमें बहुत माइन्यूट से आपको डिफरेंस दिखेंगे। मेरे हिसाब से इस चीज़ पे दोनों फोन्स को जज ना करना, दोनों का प्रोसेसर अच्छे हैं। बैटरी पे बात करते हैं, 12 की बैटरी 13 mini से ज़्यादा है। हाँ, 12 की 2815 mAh की बैटरी है और आपकी 13 mini की 2438 mAh की। मगर एक चीज़ है, स्क्रीन ऑन टाइम दोनों का लगभग सेम है, सिर्फ आधे घंटे का दोनों मोबाइल फोन्स में डिफरेंस है, जो कि एक बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होता है। 13 mini का डिस्प्ले छोटा है तो इसकी वजह से वो थोड़ा सा ज़्यादा, जो आधा घंटा ज़्यादा चलता है, 13 mini ज़्यादा चलता है आपका। अब साइज़ में डिफरेंस है तो वेट्स में भी डिफरेंस होगा, मगर इतना भी कोई खास यार क्या डेढ़ सौ दो सौ ग्राम के लिए। <laughs> आईपी रेटिंग पे भी बात कर लेते हैं। आईपी रेटिंग होती क्या है? आईपी रेटिंग जो होती है मतलब आपका मोबाइल वाटर प्रूफ है कि नहीं है, वाटर रेजिस्टेंस है कि नहीं है, तो उसकी रेटिंग होती है। हाँ, दोनों आईफोन्स वाटर रेजिस्टेंट हैं I P sixty eight rating के साथ। कलर्स भी साथ ही साथ देख लो, आपका 13 mini में ये कलर्स आ रहे हैं और 12 में ये कलर्स आ रहे हैं। अब हम लोग मेन कैमरा डिफरेंस पे बात कर लेते हैं। देखो, एक सजेशन मैं पर्सनली देना चाहूँगा कि अगर आप लोग iphone ले रहे हो तो मेजॉरिटी आदमी कैमरे की वजह से लेता है, ये मुझे पता है, जो भी यंगस्टर्स हैं वो हैं, वो मेजॉरिटी लोग कैमरे की वजह से लेते हैं और फोटोज़ खींचती हैं तो फोटोज़ स्पेस भी ज़्यादा लेती हैं। कोशिश करना अगर पॉसिबल हो आप लोगों के लिए बजट में आ रहा हो तो वन ट्वेंटी एट जी बी ही लेना, भले ही आप 12 लो चाहे आप 13 mini लो, क्योंकि फ़ोन ले रहे हो उसमें प्रॉपर फोटोज़ खींचने के लिए फ़ोन ले रहे हो और फोटोज़ अगर नहीं खींच पाओ और स्पेस में ना रख पाओ, स्टोरेज में ना रख पाओ, तो फिर इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता। आपके, आपके पास एक लिमिटेशन लग जाती है, सिक्सटी फोर जी बी लेने पे एक लिमिटेशन आपके पास लग जाती है क्या इससे ज़्यादा फोटोज़ नहीं रख पाओगे इसमें। और अगर इसमें वीडियोस बनती भी हैं तो इतने फीचर्स हैं, इतनी अच्छी क्वालिटी की वीडियोस बनती हैं कि वो स्पेस भी ज़्यादा लेती हैं। कैमरा स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो दोनों को अलग बताने का कोई फ़ायदा नहीं, जो डिफरेंस होगा वो बता दूंगा। दोनों की ही कैमरा स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पूरी तरीके से सेम है। देख लो है क्या क्या दोनों चीज़ों में। दोनों ही आईफोन्स में आपका एक कैमरा 12 मेगापिक्सल वाइड है और एक कैमरा 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड है और फ्रंट कैमरा भी 12 मेगापिक्सल का ही है। अगर आप कैमरा मॉड्यूल में अगर कोई डिफरेंस की, आप मेन डिफरेंस की बात करो तो इसमें सेंसर का डिफरेंस है। सेंसर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है iphone के कैमरे में। iphone के क्या हर कैमरे में सेंसर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, मगर 13 mini में sensor shift optical image stabilization है। ये होता क्या है? Sensor shift optical image, image stabilization वो चीज़ होती है कि जब भी आप कभी चलते हो या चलते हुए वीडियो बना रहे हो, कभी आप ये देखते हो कि कहीं आप जीने उतर रहे हो, आप किसी रोड पे चल रहे हो, क्योंकि हाथ हिलता ही हिलता है, मगर sensor shift optical image stabilization में भले ही आपका हाथ हल्का शेक करेगा मगर वीडियोस में कभी पता ही नहीं चलेगा कि आपका हाथ जो है वाकई में शेक कर भी रहा था। और iPhone 12 में sensor shift optical image stabilization नहीं है। 13 mini में आप वीडियो 4K HDR 60 FPS पे शूट कर सकते हो और 12 में आप 4K HDR 30 FPS पे शूट कर सकते हो।
मतलब थोड़ा सा डिफरेंस है, मगर जब आप वीडियो देखते हो ना तो अगर दोनों वीडियो सामने चलेंगी तो आपको डिफरेंस पता चलेगा, मगर इंडिविजुअली आप दोनों की वीडियोस को देखोगे तो आपको दोनों की वीडियोस ही बहुत अच्छी लगेंगी। 13 mini का सेंसर बड़ा है तो इसमें जो है रात में जितनी भी फोटोज़ खींची जाती हैं, जितनी भी आप वीडियोज़ बनाते हो, वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट अच्छी आती हैं। कई बार हमारे हिसाब से रात में उतनी लाइट नहीं थी, मगर जब हम लोगों ने फोटो खींचा तो जो फोटोज़ निकल के आई हैं तो हम लोग खुद देखकर अच्छा लगा था कि यार ये वाकई में नाइट मोड में इसकी फोटोग्राफी करना बहुत अच्छा है। अब गेमिंग पे बात कर लेते हैं। गेमिंग दोनों ही मोबाइल फ़ोन्स में बहुत ज़बरदस्त होती है, परफॉर्मेंस वाइज दोनों ही ज़बरदस्त मोबाइल फ़ोन्स हैं। मगर एक चीज़ होती है कि अगर आप दोनों मोबाइल फ़ोन को साथ में रख के गेमिंग करोगे ना तो आपको बहुत माइन्यूट सा परफॉर्मेंस में डिफरेंस दिखेगा, बाकी कोई खास डिफरेंस दिखने वाला नहीं है। और एक चीज़ का डिफरेंस जो है शायद आप लोग फील कर सकते हो, क्योंकि हो सकता है कि 12 की स्क्रीन बड़ी है तो उसमें गेम खेलने में थोड़ा सा ज़्यादा मज़ा आएगा कि भाई हाँ ठीक है मोबाइल बड़ा है, मगर 13 mini का साइज़ छोटा होने की वजह से सिर्फ गेमिंग में दिक्कत आने वाली है। और हाँ वीडियोज़ में भी, जब आप वीडियोज़ कभी देखते हो ना, मूवीज़ वूवीज़ देखते हो तो थोड़ी सी बड़ी स्क्रीन लगती है, उसके लिए ये है। मगर फिर ये बात आती है कि कई लोगों को भाई हैंडी मोबाइल फ़ोन्स पसंद होते हैं। जैसे मैं पहले 13 मुझे बहुत पसंद आ रहा था, पर्सनली 13 अभी प्रेजेंट में यूज़ कर रहा हूँ, मगर जैसे 13 mini लिया है तो वो 13 mini की तरफ से एक परसेप्शन चेंज हो गया, अब मुझे 13 mini चलाने में मज़ा आता है। अगर इस वीडियो के बाद भी कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो भी बता ज़रूर देना कि वीडियो लगी कैसी, कि मतलब दिखने में।